नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपका स्वागत करता हूं आपके इस चैनल New Gadgets Use में। आज हम बात करने वाले हैं आपके क्वेश्चंस और हमारे आंसर, जो कि हमारे पास अवेलेबल है Realme 2 Pro, जहां पर जब हमने अनबॉक्सिंग की थी, हीटिंग टेस्ट किया था, उसके नीचे बहुत सारे कमेंट, बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के मन में, और हमने सोचा क्यों नहीं आप सभी के क्वेश्चंस का हम जो है आंसर दें एक वीडियो में। तो कर देते हैं जल्दी से स्टार्ट आपके क्वेश्चंस और हमारे आंसर Realme 2 Pro के बारे में। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि हम यहाँ पर जो है 4GB, 6GB, 8GB कौन सा वेरिएंट जो है हमें लेना चाहिए। तो बता दूं मैं आपको, जो कि है आपको बेनिफिट रहेगा, या तो आप जो है 4GB 64GB वाला वेरिएंट ले या फिर जो है 8GB 128GB वाला वेरिएंट ले, क्योंकि 6GB 64GB को लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि 4GB और 6GB में सिर्फ रैम का डिफरेंस आपको जो है देखने को मिल जाएगा, स्टोरेज आपको जो है दोनों में ही सेम है, सब कुछ सेम है। तो फिर यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप जो है 6GB वाले वेरिएंट में जाएँ, तो बेटर होगा कि आप जो है 8GB वाले वेरिएंट में जाइएगा, तो शायद बेटर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंस आपको मिलेगा ऑलमोस्ट 4000 का डिफरेंस मिलेगा 4 to 8GB वाले में, तो आप जो है देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो ये था सबसे बड़ा क्वेश्चन जो कि 6GB लेना चाहिए या फिर जो है नहीं लेना चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग जो है 6GB लेने से जो है कोई भी फायदा नहीं है। तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर डिस्प्ले को लेके बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि इसमें डिस्प्ले कौन सा यूज किया गया है, TFT है फिर IPS है। तो यहाँ पर जो है माधव सेठ मिस्टर CEO ने जो है यहाँ पर जो है ट्विटर पे अनाउंस किया था, जो कि है एक दिन पहले वहां पर लिखा कि आपको जो है Realme 2 Pro के अंदर जो है IPS screen जो है देखने को मिल जाएगा। ये गलती जो है किस वजह से हुई है, जब उन्होंने Realme 2 Pro सभी लोगों को भेजा यहाँ पर अनबॉक्सिंग करने के लिए, तो वहां पर उन्होंने शेयर किया था कि आपको यहाँ पर जो है TFT display देखने को मिलेगा, लेकिन क्वालिटी देखने के बाद में हमें पता लगा कि यहाँ पर जो है TFT नहीं है, IPS screen जो है यूज किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दिन पहले जो है यहाँ पर जो है माधव सेठ ने जो है ट्वीट किया था, जो कि आपको लिखा गया है कि आपको जो है IPS screen जो है देखने को मिल जाएगा Realme 2 Pro के साथ में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर LED notification, आपको Realme 2 Pro में LED notification मिलेगा या फिर जो है नहीं मिलेगा, कोई नोटिफिकेशन आता है हमें अलर्ट करेगा या फिर जो है नहीं करेगा। तो जी बिल्कुल आपको अलर्ट नहीं करेगा, यहाँ पर आपको LED notification आपको जो है लाइट नहीं दिया गया है। अगर आता है कोई नोटिफिकेशन आप जो है स्क्रीन ऑन करके जो है देख सकते हैं। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपको जो है फिंगरप्रिंट से हम सेल्फी कैप्चर कर सकते हैं फ्रंट कैमरे से, तो बिल्कुल नहीं कैप्चर कर सकते आप फ्रंट कैमरे से जो है सेल्फी फिंगरप्रिंट को टच करके। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर ये LTE category 6 पे काम करता है, हमें जो है कितनी स्पीड मिलेगी और हमें क्या नेटवर्क का इशू देखने को मिलेगा या फिर जो है नहीं मिलेगा। देखो LTE category 6 पे काम कर रहा है, इसका मतलब ये है कि हमें जो है स्पीड जो है अप टू 300 Mbps की डाउनलोडिंग स्पीड जो है देखने को मिल जाएगी।
लेकिन आपको नेटवर्क का कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। चाहे LTE category 4 हो, 6 हो, इससे अपर वाला वर्जन हो, हमें जो है LTE category से कोई नेटवर्क के रिगार्डिंग कोई फर्क हमें जो है देखने को नहीं मिलता। LTE category जो होती है वो सिर्फ स्पीड के लिए होती है, हमें स्पीड जो डाउनलोडिंग स्पीड जो है देखने को मिलती है, क्योंकि कैटेगरी 6 में जो है 300 Mbps के आप स्पीड जो है तक डाउनलोड कर सकते हो जब नेटवर्क आपको स्पीड देगा तब। सबसे बड़ा क्वेश्चन, पूरे इंडिया में Realme का सर्विस सेंटर नहीं है तो हमें सर्विस कौन देगा? जैसे कि Realme ने पहले जब Realme 1 लॉन्च किया था तब बता दिया था कि आपको जो है Realme की सर्विस जो है Oppo के सर्विस सेंटर वाले देंगे, कोई भी Oppo का सर्विस सेंटर वाला मना नहीं कर सकता कि हम जो है Realme के फ़ोन के रिपेयर नहीं करेंगे, क्योंकि इन दोनों को जब टाइप था, मतलब दोनों साथ में थी कंपनी, तभी अनाउंस हो गया था कि हम जो है सर्विस आपको Oppo वाले ही देंगे। अभी जो है Oppo और Realme अलग हो गए हैं, लेकिन सर्विस के मामले में जो है Oppo ही सर्विस आपको जो है देने वाला है। एंड अगला क्वेश्चन है, क्या ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है? जी देखो, अभी तक तो ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता है। साथ में कितना टाइम लेता है ये चार्जिंग करने पे? देखो मैंने अपने फ़ोन को जो है, ये Realme 2 Pro है, यहाँ पर जो है चार्ज किया था 0% होने के बाद में, अप्रोक्स मैं कल की बात बता रहा हूँ, एक दिन पहले की बात बता रहा हूँ, मैंने 0 to 100% charge किया, ऑलमोस्ट जो है ये 2 घंटे 2 घंटे 10 मिनट जो है लेता है। तो आपको जो है इतना टाइम आपको फ़ोन से दूर रहना पड़ेगा, 0 to 100% आपको जो है चार्ज करना है तो। इसके अलावा जो है अगला क्वेश्चन है वो है ये क्या इसमें प्रोटेक्शन आपको मिलता है जो कि है गोरिल्ला ग्लास का? जी बिल्कुल, आपको यहाँ पर जो है फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन जो है देखने को मिल जाएगा, लेकिन कौन सा प्रोटेक्शन मिलेगा ये अभी तक Realme ने ना ट्विटर पर अनाउंस किया है, ना बॉक्स पर मेंशन है, ना कहीं पर भी किसी भी साइट पर जो है मेंशन नहीं है। तो इसके बारे में जो है कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रोटेक्शन तो मिलेगा, लेकिन कौन सा प्रोटेक्शन मिलेगा वो अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है। एंड इसके अलावा जो है अगला क्वेश्चन है वो है ये डुअल वोल्टी 4G आपको जो है फ़ोन देखने को मिलेगा या फिर जो है नहीं? तो बिल्कुल आपको जो है यहाँ पर डुअल वोल्टी 4G मिलेगा, आप इसके अंदर दो जियो की सिम लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है वो है हीटिंग इशू के बारे में। देखो यहाँ पर बहुत सारे कमेंट आए कि आपको heating issue, heating issue, heating issue देखने को मिलेगा या फिर जो है नहीं है। तो बता दूं आपको यहाँ पर जो है हमने हीटिंग टेस्ट कर चुके हैं, हमने इसमें गेम प्ले किया था, ऑलमोस्ट 30-32 मिनट्स गेम जो है प्ले किया था। हमने देखा था यहाँ पे जो टेम्परेचर में डिफरेंस मिला वो ऑलमोस्ट 5-6 डिग्री का हमें जो है टेम्परेचर में डिफरेंस देखने को मिला पहले के मतलब गेमिंग के पहले से, और गेमिंग के बाद में हमें जो डिफरेंस देखने को मिला वो ऑलमोस्ट 5-6 डिग्री का था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, आपको आई बटन पे जो है लिंक मिल जाएगा। एंड इसके अलावा अगला जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्या ये 4K video को सपोर्ट करता है, मतलब रिकॉर्ड करता है या फिर जो है नहीं करता है? तो बिल्कुल आपको जो है यहाँ पर 4K video का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा। एंड इसके अलावा जो है अगला क्वेश्चन है वो है कैमरे के बारे में। कैमरे के कुछ क्वेश्चन लेते हैं। तो यहाँ पर जो कैमरा यूज है वो है यहाँ पर जो सेकेंडरी वाला कैमरा जो कि है 2 मेगापिक्सल का। क्या इसका परफॉर्मेंस अच्छा है या फिर जो है नहीं है? क्या ये नॉर्मल परफॉर्म करता है जैसे कि दूसरे फ़ोन करते हैं ओप्पो के, जैसे कि A3s की बात करें तो वहाँ पर जो है इतना अच्छा परफॉर्मेंस हमें जो है देखने को नहीं मिला था। लेकिन इस वाले कैमरे का जो सेकेंडरी वाला कैमरा है 2 MP का, रियल में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमें जो है देखने को मिलता है। आपको दिखाता हूँ कुछ इमेजेस, आप देखिए ये वाली इमेजेस, यहाँ पर जो है परफॉर्मेंस जो है रियल में ही जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको जो है देखने को मिल जाएगा। ऐसा यहाँ पे फील नहीं हो रहा कि यहाँ पे 2 MP use किया गया है तो यहाँ पर हमें जो है इफेक्ट जो है अच्छे नहीं मिल रहे, पोर्ट्रेट जो है अच्छा नहीं मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर हम बोल सकते हैं रियल में, यहाँ पर Realme की तारीफ करनी पड़ेगी, 2 MP होने के बाद में भी जो है इस कैमरे का परफॉर्मेंस जो है काफ़ी अच्छा हमें जो है देखने को मिल रहा है। एंड सबसे लास्ट में आते हैं फ्रंट कैमरे की तरफ, तो यहाँ पर जो है 16 MP का फ्रंट कैमरा मिलेगा। क्या इसमें आपको जो है फ्रंट में फ्लैश है या फिर जो है नहीं है? तो बिल्कुल आपको यहाँ पर जो है फ्लैश देखने को नहीं मिलेगा, मतलब फ्रंट में LED flash नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर जो है स्क्रीन फ्लैश देखने को मिलेगा। स्क्रीन फ्लैश का बेनिफिट ये है, अगर आप कोई इमेज कैप्चर करते हो तो डिस्प्ले आपको जो है व्हाइट होता है, व्हाइट होने के बाद में अपने फेस पे जो है आपकी लाइट आती है एंड उसके बाद में इमेज कैप्चर करता है, then आपको जो है क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है कंपेरिजन नॉन फ्लैश से। तो यहाँ पर जो है आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा जो कि है फ्रंट कैमरा और रियर कैमरे का परफॉर्मेंस। बात करते हैं यहाँ पर LED light की, यहाँ पर सिंगल टोन LED है, डुअल टोन LED है कि हमें जो है फ्लैश कितना मिलेगा। तो रियर कैमरे में आपको जो है single tone LED flash light देखने को मिल जाएगी। तो ये थे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस और हमारे जो है आंसर जो कि हमने Realme 2 Pro को चेक करने के बाद में आपको जो है बताए हैं। तो ये था आज के वीडियो में। एंड यहाँ पर जो है अभी तक भी आपका सोचना ये होगा कि मैं 4 GB लूँ, 6 GB लूँ, 8 GB लूँ, या तो फिर आप 4 GB लीजिए या फिर आप 8 GB लीजिए, 6 GB लेने से कोई भी फायदा नहीं है। तो ये था आज के वीडियो में। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, रिलेटिव के साथ में, और कमेंट कीजिएगा कि आपके क्या मानना है इस Realme 2 Pro के बारे में, क्या आप लेने वाले हैं या फिर जो है नहीं लेंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपकी फोन स्क्रीन पे जो है न्यू गैजेट्स का आइकन देखने को मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में आप बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। तो इतना ही था आज के वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में।